हेलो फ्रेंड्स, नमस्ते, welcome back to my cooking channel. तो कैसे हैं आप सब? होप सो सब अच्छे होंगे। मैं भी अच्छी हूँ और लेके आई हूँ आज आपके लिए मूंगफली गजक रेसिपी। आप देख सकते हैं कि ये कितनी अच्छी बनके रेडी हुई है। तो दो से तीन तरह की ये मैंने बना के रेडी की है। बहुत ही इजी रेसिपी है, दस मिनट में ये बनके रेडी हो जाती है और इन्हें आप व्रत में भी खा सकते हैं, बिना व्रत के भी खा सकते हैं और इनका सीज़न तो अब शुरू हो गया है। तो चलिए फ्रेंड्स, ये रेसिपी शुरू करते हैं। तो गजक बनाने के लिए हमने ले लेनी है सबसे पहले ये मूंगफली। तो यहाँ पे मैंने एक कटोरी मूंगफली ले ली है। तो ये मैंने ना कच्ची मूंगफली ली है। सबसे पहले हमने इनको ड्राई रोस्ट कर लेना है। यदि आपके पास भुनी हुई मूंगफली है और उनमें से यदि आपने दाना निकाला है तो आपको वो प्रोसीजर करने की ज़रूरत नहीं है। यदि आपकी मूंगफली कच्ची है तो ही आपने इनको रोस्ट करना है। तो पाँच से छः मिनट में ये अच्छे से रोस्ट हो जाती है और आप देख सकते हैं कि इनका छिलका उतरना शुरू हो गया है और साथ में ही ना इसमें पटड़ पटड़ की आवाज़ भी आनी शुरू हो जाती है। तो इसका मतलब कि ये अच्छे से भुन गई है। अब हम इन्हें होने देते हैं ठंडा। तो मैंने इन्हें एक थाली में ट्रांसफ़र कर लिया था और ये अब अच्छे से ठंडी हो गई है। अब हम इनको ऐसे मसल मसल के इसके छिलके उतार लेंगे। आप चाहें तो ऐसे उतार सकते हैं, लेकिन मुझे कपड़े में डाल के उतारना इजी लगता है, इसलिए मैंने इनको डाल लिया है एक कपड़े में। तो साफ सुथरे धुले हुए कपड़े में आपने इनको डाल लेना है। इससे ना ये छिलके बहुत ही इजीली उतर के रेडी हो जाती है। और ऐसे पोटली सी बना के और दबाव लगा के जब हम बना, रगड़ेंगे ना इसको तो बहुत ही आसानी से सारे के सारे छिलके उतर के रेडी हो जाते हैं। नाइन्टी परसेंट तक सारे छिलके उतर जाते हैं। तो अच्छे से आपने ऐसे इनको रगड़ लेना है। और ये देखिए हमारे सभी छिलके लगभग उतर के निकल गए हैं। तो ये प्रोसीजर ना बहुत ही आसान रहता है। हाथों से यदि हम रगड़ रगड़ के उतारते हैं ना उसमें टाइम भी लगता है और इतना अच्छा रिजल्ट नहीं मिलता जितना कपड़े पे रगड़ के लगने से ये छिलते हैं ना तब मिलता है। और अब आपने इसको छांट लेना है और इसके जो छिलके हैं ना उसको निकाल देना है। तो मैंने इनको अच्छे से छांट लिया है, लेकिन कुछ मूंगफली रगड़ने से ना उनके दो फाड़ हो गए, लेकिन कुछ मूंगफली अभी भी साबुत है। वापस से मैंने उसको उसी कपड़े में डाल लिया है। और अब हम इसको बेलन की सहायता से ऐसे ना रगड़ देंगे ताकि इसकी अच्छे से दो फाड़ हो जाए। तो आप चाहें तो ऐसे भी बना सकते हैं, लेकिन मूंगफली में तो ना ये दो फाड़ ही अच्छी लगती है। तो बहुत ज़्यादा आपने इनको नहीं पीसना है, एकदम से आपने इनका चूरा नहीं बनाना है, बस हल्का सा ही दबाव देते हुए। तो कोई कोई साबुत रह जाएगी तो कोई बड़ी बात नहीं है, लेकिन हम इनके दो पार्ट कर लेंगे। तो ऐसे ही मैंने बेलन चलाते हुए सभी मूंगफली के लगभग दो पार्ट कर लिए हैं। वापस से डाल लेंगे इसको उसी थाली में और फिर से हम इसको थोड़ा सा छांट लेंगे, क्योंकि अब हमने इसको रगड़ा है ना तो थोड़ा बहुत छिलका कहीं पे बचा था तो उसे भी हम थोड़ा सा छांट के ऐसे निकाल देंगे।
तो हमारी पीनट हो गई है रेडी, इन्हें रख देते हैं हम साइड में। अब हम ले लेंगे गुड़ और गुड़ को ना हम हल्का सा कूट लेंगे। तो सेम कपड़े में मैंने गुड़ को डाल दिया है और बेलन से इसको थोड़ी सी की कुटाई पिटाई छिटाई, अब जिसको आपको पीटने का मन कर रहा है ना उसको याद कर लीजिए और लगातार इसको पीट दीजिए। और गुड़ बड़ी ही आसानी से आप देख सकते हैं कि ये हो, सॉफ्ट हो गया है। तो जितनी मैंने एक कटोरी पीनट ली थी और मैं यहाँ पे ले रही हूँ पौना कटोरी गुड़। तो यहाँ पे ना मेजरमेंट ऐसे है फ्रेंड्स कि थोड़ा बहुत ऊपर नीचे भी हो जाएगा ना तो भी चलेगा, क्योंकि किसी को ना ज़्यादा गुड़ वाली पीनट पसंद होती है तो किसी को कम गुड़ वाली पीनट पसंद होती है। तो यहाँ पे मैंने एक कटोरी पीनट लिया था और पौना कटोरी हमने ले लिया है गुड़। कढ़ाई में डाल देंगे एक चम्मच घी और जैसे ही हमारा घी गर्म हो जाता है हम इसमें डाल देंगे हमारा गुड़। गुड़ को अच्छे से हम मेल्ट होने देंगे। तो यहाँ पे आपने कोशिश करनी है कि आप ना नया गुड़ ही लें, क्योंकि पुराना गुड़ लेंगे ना तो वो इतनी अच्छी हमारी गजक बनेगी नहीं। गुड़ का कलर भी चेंज हो जाता है तो काला काला पड़ जाता है पुराना होने के बाद, तो उसका कलर भी अच्छा नहीं आएगा। इसलिए आपने कोशिश करनी है कि नया गुड़ ही लेना है। तो गुड़ जैसे ही मेल्ट हुआ तो मेरे को लगा कि गुड़ ना यहाँ पे थोड़ा कम पड़ेगा, इसलिए मैंने दो डली और इसमें डाल दी है। और अब हमने यहाँ पे गुड़ को अच्छे से मेल्ट होने देते हैं। और यही प्रोसीजर है जो गज्जक का एक अहम पार्ट है, गुड़ की चाशनी बनाना। तो आपको कैसी गज्जक चाहिए वो इस चाशनी पे डिपेंड करती है। एक तो गज्जक होती है एकदम कड़क, ऐसे तोड़ते हैं तो कटक की आवाज़ आती है, दूर तक उछलती है, वैसे वाली गज्जक। लेकिन मेरे को थोड़ी सॉफ्ट गज्जक चाहिए थी। आप देख सकते हैं गुड़ में हल्के हल्के झाग बनना शुरू हो गए हैं। आपने ले लेना है पानी और पानी में हम अपनी गुड़ की चाशनी डाल के देखेंगे और वापस उठाएंगे ना तो ये बहुत ज़्यादा सख्त नहीं होनी चाहिए और हल्की सख्त होनी चाहिए, तभी आपने निकाल देना है। तो ये गुड़ ना जैसे ठंडा हुआ तो हल्का सा ये सख्त हुआ है। यदि आपको एकदम कड़क वाली गजक चाहिए तो आपने यहाँ पे चाशनी को थोड़ी सी देर के लिए और भूनना है और पानी में डाल के देखना है। जैसे ही वो पानी में निकाली हुई डली आप तोड़ के देखें, कटक की आवाज़ आए, वहाँ तक फिर आपने इसको चाशनी को पकाना है। तो गैस को मैंने कर दिया है बंद और हमारी जो पीनट रेडी हुई थी उसमें ऐड कर दी। अच्छे से कर लेंगे मिक्स और ये बहुत ही जल्दी ये ठंडी हो जाएगी और एकदम से ये जमना शुरू हो जाएगी। और आप देख सकते हैं कि काफ़ी हद तक ये जम जम भी गई है। तो आपने इसको एकदम से नहीं जमने जमने नहीं देना यहाँ पे, नहीं तो फिर इसी फॉर्म में ये सेट हो जाएगी। तो अब हमने इसको अच्छे से सेट करना करना है गज्जक की फॉर्म में कि आपने कैसी गज्जक बनानी है। तो यहाँ पे मैंने एक पन्नी ले ली है और इस पर लगा दिया है घी। आप चाहें तो ना इसे थाली में भी जमा सकते हैं, नीचे घी लगा के आप जमा सकते हैं इजीली, बट ना पन्नी में ना आसानी से हम निकाल पाएंगे, थाली में फिर वो अच्छे से आप निकाल ही नहीं पाओगे। इसलिए मैंने यहाँ पे ले ली है पन्नी। और पन्नी में गज्जक को ये जो मिश्रण है ना इसको आपने बिल्कुल ठंडा नहीं होने देना। यदि एकदम से ठंडा हो गया उसका मतलब ये सेट हो गया।
हल्का से ये अभी भी गर्म है और ये प्रोसीजर आपने जल्दी जल्दी ही करना है। तो ऊपर से भी मैंने दो से तीन बूंद डाल दिया इस पे घी और अच्छे से वापस से इस पे हम लगा देंगे हमारी पन्नी और इसको हल्का सा मतलब फैला देंगे, बहुत ज़्यादा हम मोटा नहीं रखेंगे। तो वैसे तो ना गली चौराहे सब पे मिलती है ना ऐसे बड़े बड़े चकले, चक्की सी, आप ऐसे भी रख सकते हो, लेकिन मैं इनको छोटे छोटे साइज़ पे काटूँगी। अब तो इसका गज्जक का टाइम शुरू हो गया है और पीनट गज्जक ये सभी हमें मार्केट में मिलनी शुरू हो गई है। और जहाँ पे भी जाते हैं गली चौराहे पे भी ये खड़े होते हैं गज्जक वाले, तो गज्जक का टाइम आ गया है। और यदि आप गज्जक घर पे बना लोगे तो बाहर से क्यों लाना, आपने इसमें कुछ भी नहीं डालना है। घर पे बनाओगे तो आपको पता रहता है कि हमने इसमें क्या डाला है। और जैसे जैसे मैंने सेट किया है साथ साथ में ये अच्छे से ड्राई हो गई है। और एकदम से अब भी हमने इसको ड्राई नहीं करना है, क्योंकि ड्राई कर एकदम से ड्राई हो जाएगी ना, फिर हम इसको काट नहीं पाएंगे। और हल्की सी जब गर्म रह जाए तब तक हमने इसको फिनिश कर लेना है, इसकी शेप काट के। इसके लिए ले लिया है मैंने एक गिलास, तो छोटी छोटी सी गोल गोल सी मैं गजक काट रही हूँ। तो ऐसे मैंने गिलास को घुमाया ना तो ऐसे अच्छे से हो नहीं रहा था। उसके बाद मैंने इसे गिलास को ऐसे ऊपर से टैप किया, टैप करने से ये बड़ी ही आसानी से गज्जक कट रही थी। ऐसे घुमा रही थी ना तो पीनट आ रही थी बीच में, वो साथ में हिल रही थी, तो ना ही तो ढंग से गज्जक की शेप बन रही थी और ना ही ये अच्छे से कट रही थी। और ऐसे हम पुश करके ऊपर से टैप टैप करके बना रहे हैं तो ये हमारी अच्छे से कट रही है। आप चाहें तो यहाँ पे ना अपने हिसाब से चाकू से भी इसे काट सकते हैं। तो यहाँ पे मैंने छः तो ये गोल वाली काटी है और छोटी-छोटी मैं इनकी चक्की भी काट लेती हूँ। और इनको हम हल्के से ठंडा होने देंगे। और अब हम काट लेते हैं अपनी चक्की। तो चक्की भी आप अपनी चॉइस के अकॉर्डिंग छोटी बड़ी जैसे भी आपको या मार्केट में मिलती है ना चौरस, वैसी काट सकते हैं। तो मैंने यहाँ पे ना छोटे छोटे साइज को साइज की काटी है, बच्चों को देने में भी आसानी रहती है। और बाकी जो लास्ट में जो ये मिश्रण बचा था ना उसको भी मैंने इकट्ठे करके बना लिया है लड्डू। इनको भी हम, इनको चक्कियों को हम साइड में रख देंगे ताकि ये अच्छे से ठंडा हो जाए। और अब जो मिश्रण बचेगा ना उसके मैंने लड्डू बना लिए थे। तो आपको ये गज्जक की रेसिपी कैसी लगी फ्रेंड्स मुझे कमेंट करके ज़रूर बताना। और लड्डू बनाने में थोड़ी सी परेशानी होगी क्योंकि इतना जो प्रोसीजर किया है ना उसमें ये ना अच्छे से मतलब गुड़ सेट हो गया है, तो थोड़ा दबाव दे के हमें इसके लड्डू बनाने पड़ेंगे। और आप देख सकते हैं कि हमारी गोल वाली गज्जक, हमारी चक्की और हमारे लड्डू सभी हो गए हैं रेडी। तो बहुत ही आसान रेसिपी है फ्रेंड्स, मिनटों में बनके हो जाती है रेडी। ना हमने इसमें कोई बेकिंग सोडा डालना है ना बेकिंग पाउडर डालना है, हमें कुछ भी नहीं डालना है डालना है। तो आप दोनों साइड से देख सकते हैं कि ये कितनी अच्छी बनके रेडी हुई है।
तो हमारी सभी चक्की बनके हो गई है रेडी और मैंने निकाल लिया है एक प्लेट में। तो इन जो गज्जक है ना, इनको आप व्रत में भी खा सकते हो, अभी नवरात्रि चल रहे हैं तो नवरात्रों में भी खा सकते हो, बिना व्रत के भी खा सकते हो। और आप इन्हें जो अभी आने वाला सर्दी का मौसम है इनमें तो खा ही सकते हो। तो जब आप इतनी इजीली घर पे बना सकते हो तो बाहर से क्यों लेके आना। तो ओके बाय फ्रेंड्स, मिलते हैं अपनी नेक्स्ट वीडियो में। तब तक के लिए स्वस्थ रहिए, मस्त रहिए, खाते रहिए, पीते रहिए और जुड़े रहिए मेरे साथ। Bye friends.